जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflictHindi। दोस्तों, डिफेंस डीलों को लेकर भारत को बीते कुछ सालों के अंदर कई सारे बड़े बड़े सक्सेस मिल चुका है और दोस्तों भारत को और एक ऐसा ही बड़ा सक्सेस मिलने जा रहा है, क्योंकि बताया जा रहा है कि एक मेगा डिफेंस डील को लेकर भारत चर्चा कर रहा है। जबकि वहीं पे दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो भारत को हथियारों के सप्लाई या फिर कहे तो महत्वपूर्ण हथियारों के कॉम्पोनेंटों के सप्लाई भी तेज रफ्तार किया जा रहा है और इस बार ये सप्लाई अमेरिका की तरफ से शुरू किया जाना है। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका की तरफ से भारत को फ्रेश जेट इंजनों के सप्लाई जल्द ही शुरू किया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे सवाल ये है कि भारत की तरफ से कौन से मेगा हथियार के डील करने को लेकर तैयारी किया जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ अमेरिका की तरफ से भारत को कौन से जेट इंजनों का सप्लाई किया जा रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले जानते हैं भारत के मेगा हथियार के डील के बारे में। बेसिकली दोस्तों हाल ही में ही लेबनान बेस्ड एक पब्लिकेशन tactical रिपोर्ट की तरफ से जानकारी दिया गया है कि Egypt के जो मिनिस्ट्री ऑफ प्रोडक्शन है वो भारत के Defence Research and Development Organisation के साथ Pralay tactical बैलिस्टिक मिसाइलों के सेल को लेकर चर्चा कर रहा है और Egypt इन मिसाइलों के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी भी चाहता है। बेसिकली दोस्तों Egypt इन मिसाइलों को अपने देश में लोकली प्रोड्यूस करना चाहता है और इसके लिए भारत के साथ मिसाइलों के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी को लेकर भी Egypt की तरफ से चर्चा किया जा रहा है। वहीं पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Egypt केवल मात्र भारत के साथ इस मिसाइल को लेकर ही खाली चर्चा नहीं कर रहा है, बल्कि बताया यह भी जा रहा है कि पाइपलाइन में और भी कई सारे डील है और भारत Egypt को तेजस एयरक्राफ्टों को भी बेचना चाहता है। और फिलहाल अगर प्रलय मिसाइल को देखा जाए तो ये एक तरीके के क्वाइज tactical बैलिस्टिक मिसाइल है और भारत की तरफ से डेवलप किया हुआ ये इस तरीके का पहला मिसाइल है। हाल ही में प्रलय मिसाइलों को लेकर जानकारी दिया गया था कि करीबन ऐसे 120 मिसाइलों को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से खरीदने को लेकर अनुमति दिया गया है, जो कि इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से इस्तेमाल किया जाएगा। और रिपोर्ट में यह भी बताया गया था कि इन मिसाइलों को भारत के द्वारा पहले चाइना के साथ लगे हुए बॉर्डर के नजदीक डिप्लॉय किया जाएगा। दोस्तों क्वाइज tactical बैलिस्टिक मिसाइल मतलब एक ऐसा बैलिस्टिक मिसाइल है जो काफी हद तक बैलिस्टिक पाथ को फॉलो करता है। वहीं पे दोस्तों इन प्रलय मिसाइलों को अगर देखा जाए तो साल 2015 में पहली बार इन मिसाइलों को लेकर डेवलपमेंट का खबर आया था और उसी साल ही गवर्नमेंट की तरफ से मिसाइलों को डेवलपमेंट करने को लेकर अनुमति दिया गया था। प्रलय मिसाइलों को डेवलप करने के लिए भारत के प्रहार मिसाइलों को ही इस्तेमाल किया गया और प्रलय मिसाइल को प्रहार मिसाइलों के एक डेरिवेटिव वर्जन के रूप में भी देखा जाता है। दोस्तों प्रहार मिसाइलों को पहली बार साल 2011 में टेस्ट किया गया था, जबकि प्रलय मिसाइल को अगर देखा जाए तो इसका सबसे पहला परीक्षण 22 दिसंबर साल 2021 में हुआ था और इसके दूसरा परीक्षण इसके एक दिन के बाद मतलब 23 दिसंबर 2021 के दिन हुआ। दोनों मिसाइल को ही अब्दुल कलाम आइलैंड मतलब ओडिशा कोस्ट में स्थित मिसाइल टेस्टिंग रेंज से किया गया था। पहले परीक्षण में जहां पे 400 किलोमीटर के दूर तक टारगेट को हाई एक्यूरेसी के साथ हिट किया गया था, तो वहीं पे दूसरे परीक्षण के दरमियान 500 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को हिट किया गया था। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो प्रलय मिसाइल है ये असल में 150 से 500 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है और इसे इंडियन आर्मी के स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट को देखते हुए ही डेवलप किया गया है। दोस्तों ये एक tactical कन्वेंशनल मिसाइल है जिसे कि बैटलफील्ड में भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जिस कारण इसे बैटलफील्ड tactical मिसाइल भी कहा जाता है। अब दोस्तों Egypt जिस डील को लेकर भारत के साथ चर्चा कर रहा है या जिस डील के होने का संभावना है उसका नींव तो साल 2022 में ही रख दिया गया था। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि साल 2022 में जब defence minister Rajnath Singh Egypt के राजधानी कायरो के दो दिन के दौरे पे थे, तब इजिप्शियन काउंटर पार्ट मतलब Egypt के defence minister general Mohammad Zaki के साथ उनका एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था। और ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग असल में दोनों देशों के बीच के जो बायलैटरल डिफेंस कॉपरेशन है उसे मजबूत करने को लेके। और दोस्तों इसके बाद Egypt और भारत के बीच में कई सारे डिफेंस डीलों को लेके भी चर्चा शुरू हुआ है और रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि Egypt भारत से और भी कई तरीके के हथियारों को खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है। इवन भारत की तरफ से भी Egypt के सामने अपने कई सारे हथियारों का ऑफर रखा गया है, जिनमें ब्रह्मोस मिसाइल से शुरू करके आकाश जैसे मिसाइल तक शामिल है। अब दोस्तों ये जो pralay missile का बात कहा जा रहा है, अगर इन मिसाइलों को देखा जाए तो ये फिलहाल इंडियन आर्म फोर्सेस में सर्विस में नहीं आया है और ये सर्विस के लिए एक तरीके से तैयार हो चुका है। ये पांच टन का एक ऐसा मिसाइल है जिसमें करीबन 370 किलोग्राम से लेकर 700 किलोग्राम तक वॉरहेड लगाया जा सकता है। मिसाइलों के डेवलपमेंट का काम Defence Research and Development Organisation के Research Centre Imarat की तरफ से किया गया है और इसमें high explosive performed fragmentation warhead का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों ये जो मिसाइल है दो स्टेज रॉकेट मोटर से लैस है और इसके थर्ड स्टेज में एम ए आर वी मतलब मैन्यूवरेबल री एंट्री व्हीकल है, जिस कारण इस तरीके के जो मिसाइल है इसे एयर डिफेंस सिस्टमों के द्वारा न्यूट्रलाइज कर पाना लगभग नामुमकिन है। दोस्तों मिसाइल के अगर रफ्तार को देखा जाए तो टर्मिनल फेज में इसका रफ्तार मार्क वन मतलब 1200 किलोमीटर पर आवर होता है, तो वहीं पे ये मिसाइल अधिकतम मार्क 1.6 के रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है। मिसाइल में गाइडेंस सिस्टम के रूप में इंटरनल नेविगेशन सिस्टम का इस्तेमाल हुआ है और दोस्तों ये जो मिसाइल है ये काफी हाईली एक्यूरेट मिसाइल है। मिसाइल को कैरी करने के लिए भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड के द्वारा डेवलप किया हुआ टाट्रा ट्रांसपोर्टेबल इरेक्टर लॉन्चरों का इस्तेमाल किया जाता है। वहीं पे दूसरी तरफ अगर वीडियो के अगले हिस्से की तरफ हम आगे बढ़ते हैं तो India को अमेरिका से मिलने वाले नया और फ्रेश जेट इंजन असल में अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से बनाया हुआ F four zero four G E I N twenty engine है। साल 2021 में India और अमेरिका के बीच में मतलब Indian company Hindustan Aeronautics Limited और अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक के बीच में 716 मिलियन डॉलर का एक कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था। और दोस्तों ये कॉन्ट्रैक्ट असल में 99 जनरल इलेक्ट्रिक के एफ फोर जीरो फोर इंजनों के सप्लाई को लेके है, जिसका इस्तेमाल India के द्वारा अपने 73 LCA Tejas mark one A और 10 LCA Tejas mark one trainer एयरक्राफ्टों में किया जाना है। और दोस्तों ये जो जनरल इलेक्ट्रिक एविएशन के तरफ से India को इंजनों का सप्लाई किया जा रहा है, इनमें समझौते के मुताबिक इसी साल के कुछ आने वाले समय में फर्स्ट बैच के F four zero four G E I N twenty इंजनों का सप्लाई शुरू किया जाएगा और तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन शुरू होने के साथ साथ इसके सप्लाई को भी अतिरिक्त मात्रा में किया जाएगा। हालांकि फर्स्ट बैच के डिलीवरी इस साल शुरू होने के साथ साथ आखिरी बैच की डिलीवरी जनरल इलेक्ट्रिक एविएशन के तरफ से साल दो हज़ार उनतीस में किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि टोटल 83 एयरक्राफ्टों के लिए 99 इंजनों को परचेस किया जा रहा है, जिसका सिंपल मतलब यह है कि 83 एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन संपूर्ण होने के बाद भारत के पास करीबन 16 ऐसे इंजन बच जाएगा और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इन इंजनों को रिजर्व में रखने का प्लान के तहत आगे बढ़ रहा है, ताकि एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन के बाद अगर किसी एक एयरक्राफ्ट के इंजन में कोई खराबी आता है तो तुरंत ही उसे रिप्लेस किया जा सके, ताकि तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के बैच में किसी भी तरीके का कोई भी गड़बड़ी या फिर कोई भी शॉर्टफॉल ना हो। हालांकि दोस्तों इससे पहले हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से जनरल इलेक्ट्रिक के करीबन सत्रह F four zero four G E I N twenty इंजनों को हासिल किया चुका है और ये साल दो हज़ार चार में हासिल किया गया था, जिसका इस्तेमाल तेजस एयरक्राफ्टों के जो मार्क वन के लिमिटेड सीरीज और ऑपरेशनल प्रोडक्शन वेरिएंट था उसमें किया गया था। साल दो हज़ार सत्ताईस में और चौबीस ऐसे F four zero four G E I N twenty after burning turbofan इंजनों को हासिल किया गया था और दोस्तों इन इंजनों का इस्तेमाल तेजस एयरक्राफ्टों के जो पहला एयरफोर्स के स्क्वाड्रन है उन एयरक्राफ्टों में किया गया। हालांकि इससे पहले हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा एलसीए तेजस टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन और प्रोटोटाइप व्हीकलों के लिए अमेरिका से आठ F four zero four F two J three इंजनों को हासिल किया गया था और इसका इस्तेमाल संपूर्ण रूप से उन्हीं एयरक्राफ्टों में किया गया। तो Tejas F four zero four G E I N twenty इंजनों को अगर देखा जाए तो ये एफ फोर जीरो फोर एयरक्राफ्टों के इंजनों के ही हाई रेटेड मॉडल है, जिसमें कई तरीके के नए इंप्रूवमेंट किया गया है, जैसे कि higher flow fan, increase thrust, full authority digital electronic control system और single crystal turbine turbine blade इसमें इस्तेमाल किया गया, जबकि इसके अलावा कई तरीके के नए इंजनों के फीचर्स को भी इसमें जोड़ा गया है, जिसे तेजस मार्क वन और मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्टों को जहां पे एक बेहतरीन इंजन मिला है तो वहीं पे इन इंजनों के सहारे भारत के पहले सुपरसोनिक एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को भी संपूर्ण किया जा सका। अब दोस्तों जनरल इलेक्ट्रिक के एफ फोर जीरो फोर इंजनों को अगर देखा जाए तो इन इंजनों को सैंतालीस से लेकर पचासी किलोन्यूटन थ्रस्ट तक जनरेट करने के लिए जनरल इलेक्ट्रिक एवियोनिक्स की तरफ से बनाया गया था। ये एक टर्बोफैन इंजन है और इसे पहली बार 1978 में रन किया गया था। इन इंजनों को कई तरीके के महत्वपूर्ण एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल किया जा रहा है, जिनमें बोइंग के टी सेवन रेड हॉक जैसे ट्रेनर एयरक्राफ्ट से शुरू करके India के Tejas mark one, mark one A, South Korea के T fifty golden eagle, Lockheed Martin के F one one seven night hawk, McDonnell Douglas के एफ एटीन हॉर्नेट और नॉर्थवेव के एफ ट्वेंटी टाइगर शार्क जैसे एयरक्राफ्टों में किया जा रहा है। इसके कुछ और भी वेरिएंट है, जैसे कि वॉल्वो आर एम ट्वेल्व, जिसका इस्तेमाल ग्राइपिन एयरक्राफ्टों में किया जाता है। दोस्तों इन एयरक्राफ्टों के इंजनों के अगर थ्रस्ट को देखा जाए तो ये मिलिट्री ड्राई थ्रस्ट के रूप में 48.9 किलोन्यूटन थ्रस्ट जनरेट कर सकता है और आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट इसका करीबन 78.9 किलोन्यूटन है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।